प्लीज सब्सक्राइब खबर प्लस 18 फॉर दा लेटेस्ट नियूज एंड अपडेट कौन नगर्पेशन कोन बनेगा सवबदी उमीद की जा रही है जो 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 आलात देखने को मिलें चेहरे जो अजो अज़ा रहे हैं अज़ा पर लोगतन्तर में अज़ा जो है जब पेश आते हैं तो किस तरह का माहूल बनान ज़ाता है मतलब माहूल तो आप देखेंगे इस परकार करा कि एसे एक सार ला रहे हैं जैसे किसी को केदी को लेकर आए जा रहे हैं बाड़े बंदी में लोगतन्तर में यह तो आज के लिए पुरानी बात हो गई है हमेशा से यह होता है किस तरह का महूल देखने को मिला क्या उमीद की जा रही है कुछी देर में पढ़ना माने वाला है माहूल तो अच्छा है कि परशासन पूरी तरह के मुस्तेद है और भीड को खदेड रहा है और अली एमद का पलड़ा भारी है बाच्पा आयते अपने बाड़े बंदी के स उस युवा से क्या उमीद कर रहा है टॉक युवा से यही उमीद है कि विकास का आयामते होंगे और विकास होगा जिस भारी मतों से उनकी जीत का आसार लग रहे हैं तो उससे लगता है कि उस भारी मतों से वो उसी उस्सा के साथ वो टॉक का विकास करेंगे क्योंकि उनके पाइलेट का साया जो है विकास के नए आयम स्थाभित करेंगा टॉंक नगर परिशद में देखे तो उनका एक ही नारा था मेरा तो पेट का पाने ही लिगा लेकिन अभी तक तो दिखा नहीं अब देखते हैं अगर परिशद चुनाओ जैसे अब पेले भाजपा का था अभी यह यंग लड़का आया अली एमद इसको देखते हैं कितना विकास करता है कि एक तरह सचीन का जो सपना है पूरा होता है यह तो आने वाला समय बताए कुछी देर के अंदर टॉंक नगर परिशद के चुनाओ परिणाम सामने आ जाएंगे सभापती का चेहरा जो है उसामन आज देन से यहां आगे पूर होगा तबापती बनने जाएंगे सभापती बनने जाएंगे सभापती करता है करते हैं जाएंगे सभापती बनने जाएंगे सभापती करता है करते हैं जाएंगे सभापती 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 करते ह